Hello guys, welcome to my S Y education for mission channel. Guys आज हम प्रेजेंट है लेकर के प्रैक्टिस सेट नंबर वन, ठीक है, और वो भी कैसे नए पैटर्न के आधार पे। किसका है? बाल मनोविज्ञान का तीस क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट है। पहले आप टिक लगाते चलेंगे और बाद में मैं आंसर बताऊंगी। आपको दो सेकंड का समय मिलेगा, आप खुद देखेंगे अपने कितने क्वेश्चन आप स्वयं कर ले रहे हैं, ठीक है। तो इसी तरह के मैं पर्यावरण का, हिंदी का और बाल मनोविज्ञान का भी प्रैक्टिस सेट लेकर के आती रहूँगी और कुछ प्रश्न जो नहीं हुए हैं उसको भी मैनेज करती रहूँगी, ठीक है। यदि पहली बार विजिट कर रहे हैं चैनल पर, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए। तो चलिए चलते हैं हम अपनी टॉपिक की तरफ। ये है हमारा बाल मनोविज्ञान शिक्षण विधियों से रिलेटेड तीस प्रश्न है, जैसे exam में आने की पद्धतियाँ होती हैं जिस तरह से। तो ले चलते हैं पहले प्रश्न की तरफ। एक सेकेंड, तो ये हमारा पहला प्रश्न है। देखेंगे, मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का उद्देश्य है। तो आपके सामने दिख रहा होगा, मानसिक स्वास्थ्य की रक्षा, मानसिक रोगों का इलाज, आत्मविश्वास को बढ़ाना और ये सभी। तो I hope कि आपने मार लिए होंगे। तो हम बता देते हैं, इसका ऑप्शन नंबर डी सही है, ए सभी, ठीक है, मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का उद्देश्य है। नेक्स्ट देखेंगे, निम्न में से कौन सा अनुशासनहीनता का सामाजिक आर्थिक कारण नहीं है? बिखरे घर, निम्न आर्थिक स्थिति, अयोग्य शिक्षक, पास पड़ोस का व्यवहार। तो I hope दो सेकेंड का समय मिलेगा, आपने अपना ऑप्शन देख लिए होंगे कौन सा करेक्ट है। तो ऑप्शन नंबर आपका हो जाएगा, बता देते हैं, अयोग्य शिक्षक, ठीक है। और नेक्स्ट चलते हैं, बुद्धि का त्रिस्तरीय मॉडल प्रस्तुत किया था, किया गया था, किसके द्वारा किया गया था गाइस? गार्डनर द्वारा, बर्ट द्वारा, बर्नर द्वारा, कैरोल कैटल द्वारा, कैरोल द्वारा, ठीक है। तो I hope कि आपने मार लिए होंगे अपने ऑप्शन करेक्ट। तो इस इन्हीं के द्वारा दिया गया था। और मैं इनका जो बुद्धि का सिद्धांत है सारे पे ट्रिक बना रखी हूँ और एक वीडियो ट्रिक पे दूंगी, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, हमारा है चौथा प्रश्न, अपने वातावरण के बीच संतुलन बनाए रखने की योग्यता कहलाती है, क्या कहलाती है? तनाव, प्रेरणा, समायोजन और क्षमता। I hope कि आपने इसको, इसका भी आंसर सेलेक्ट कर लिए होंगे। तो क्षमता, क्षमता होनी चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
यहाँ पे देखेंगे छः वर्ष तक बच्चे की लंबाई का पराश रेंज होती है, कितने की होती है? तो I hope कि आपने देख लिया होगा, चौदह दशमलव चौवालीस दशमलव पाँच से अड़तालीस दशमलव पाँच इंच और चालीस दशमलव पाँच से चौवालीस दशमलव सॉरी चौवालीस इंच और पैंतालीस दशमलव पाँच से छप्पन दशमलव पाँच इंच, तीस दशमलव पाँच से तिरालीस दशमलव पाँच इंच। तो I hope कि आपने सेलेक्ट कर लिए होंगे, पढ़े होंगे। तो यदि ऐसे टॉपिक आपके पास नहीं है तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं इस पर भी वीडियो दे सकती हूँ आपको, ठीक है, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन आएंगे। तो I hope कि आपने सेलेक्ट पांचवा का आंसर नंबर पहला होगा। कितने होती है? चौवालीस दशमलव पाँच से अड़तालीस दशमलव पाँच इंच की होती है छः वर्ष के बच्चों तक। अब देखेंगे ये भी सामने आपके क्वेश्चन बहुत मोस्ट दिखाई दे रहा है, छठवां का टी ए टी पहले भी exam में पूछा जा चुका है, का संबंध किससे है? व्यक्तित्व परीक्षण, बुद्धि परीक्षण, स्मृति परीक्षण, विकास सिद्धांत से। I hope कि आपने सेलेक्ट कर लिए होंगे। तो हम बता देते हैं इसका आंसर नंबर व्यक्तित्व परीक्षण से है ये संबंधित, ठीक है, किससे है? व्यक्तित्व से। नेक्स्ट देखते हैं, नवीनतम शोधों से यह स्पष्ट हुआ है कि संज्ञानात्मक विकास में बच्चों के डॉट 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 का सिद्धांत तथा डॉट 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 उपागम की अहम भूमिका है। तो I hope आपने देख लिया, परिवार आवश्यकता, मन सूचना संसाधन और बुद्धि अदृश्य, इनमें से कोई नहीं। तो I hope कि आपने सेलेक्ट कर लिए होंगे। सातवां का ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा, मन हो जाएगा कि नवीनतम शोधों से यह स्पष्ट हुआ है कि संज्ञानात्मक विकास में बच्चों के मन का सिद्धांत तथा सूचना संसाधनों उपागम की जो है अहम भूमिका होती है। तो ऑप्शन नंबर टू सही है, किसका? सेवन का। नेक्स्ट देखते हैं, फ्रायड ने विकसित किया, बहुत ही मोस्ट पॉइंट है, सीखने का नियम, भूल और प्रयास का नियम, मनोविश्लेषणवाद, आत्मतावाद, ठीक है। तो I hope कि आपने सेलेक्ट कर लिए होंगे, इसको भी हम बता ही देते हैं। हमारा ऑप्शन नंबर तीसरा सबको पता होगा, मनोविश्लेषणात्मक सिगमंड फ्रायड ने दिया था। इसमें जो है ईद, ईगो, सुपर ईगो, इसमें मैं वीडियो बना चुकी हूँ, यदि आप नहीं देखें तो उसे देख सकते हैं, ठीक है। अब उसमें ये भी पूछ सकता है, होता है ना, ईद है किससे संबंधित है, ईद, ईगो और सुपर ईगो होता है। तो अब इसमें ये पूछेगा कि ये किससे संबंधित है, तो ये जो है सुखवादी, किस किस सिद्धांत से, तो सुख वादी है, स्टूडेंट सुख चाहता है, और ये जो है वास्तविक ईगो मतलब वास्तविकता को जानना चाहता है, और ये जो है मोरलिटीज के अंदर आ जाती है, नैतिकवादी, ठीक है, सुपर ईगो नैतिकवादी बन जाता है। नेक्स्ट देखेंगे हमारा प्रश्न नंबर, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे है कि बालकों की शैक्षिक उपलब्धि को निम्न में से कौन सा अशैक्षिक कारक सर्वाधिक प्रभावित करता है? तो यहाँ पे गाइज हो जाएँगे बालक की प्रेरणाएं और बालकों की संवेगों से मुक्ति, विद्यालय के बाहर बालक के उत्तरदायित्व, स्वाध्याय की आदतें। I hope कि आपने सेलेक्ट कर लिए होंगे। तो यहाँ पे हमारे नौवां का आंसर सही हो जाएगा पहला, ठीक है, बालक की प्रेरणाएं। आगे बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। सॉरी गाइस, यहाँ पे अब देखेंगे हमारा क्वेश्चन नंबर है दसवां। किसी क्रिया को बार बार दोहराने से उसका संबंध दृढ़ है, ठीक है, उसका संबंध दृढ़ है किसे? थॉर्नडाइक के किस नियम पर आधारित है? तो ऑप्शन लगा लेंगे आप, तत्परता के नियम पर, प्रभाव के नियम पर, अभ्यास के नियम पर, उपयुक्त में से सभी। तो I hope कि आपने दसवां आंसर का टिक लगा लिए होंगे, अभ्यास के नियम पर, बार बार जैसे दोहराना किसी चीज़ को, ठीक है। अब देखेंगे हमारा क्वेश्चन नंबर पे चलते हैं ग्यारह, ठीक है। यहाँ हम देखेंगे कि एक बालक ने एक बिल्ली को डंडे से मार करके भगा दिया, भगा दिया भी है, और बिल्ली बालक को देखती है तो तुरंत भाग जाती है। बिल्ली सीखने की क्रिया किस प्रकार की है? ठीक है, बहुत ही मोस्ट क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं CTET में अक्सर करके पूछते हैं, UPTET में भी पूछेंगे। इस बार के क्वेश्चन ये मत सोचिए कि एकदम आसान रहेंगे, बहुत ही कठिन पेपर आने वाले हैं, ठीक है। अब देखेंगे इसका हम अनुकरण प्रवृत्ति द्वारा सीखता है, संबंध सहज क्रिया द्वारा सीखना, सूझ द्वारा सीखना, प्रयास एवं त्रुटि द्वारा सीखना। तो I hope कि आपने सेलेक्ट कर लिए होंगे। ग्यारहवां का हमारा दूसरा ऑप्शन सही होगा, ठीक है, संबंध सहज अनुक्रिया द्वारा सीखना। नेक्स्ट देखेंगे मनोविज्ञान की दृष्टि से सीखने का अर्थ है विषय वस्तु द्वारा सीखना, विषय वस्तु को रट लेना और व्यवहार में वांछनीय परिवर्तन आना, व्यवहार में गिरावट। तो I hope बारहवां आंसर भी आपने सेलेक्ट कर लिया होगा। जल्दी जल्दी थोड़ा करते हैं, हमारा तीसरा ऑप्शन सही है, व्यवहार में वांछनीय परिवर्तन आना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे अंतर्भूत अभिप्रेरणा का आशय है कि बालक जो है पुरस्कार पाने की इच्छा से कठिन परिश्रम करता है और दंड से बचने के लिए नृत्य पाठशाला जाता है। अध्यापक के डर से गृह कार्य पूरा करता है और ज्ञान की वृद्धि के लिए लगन से पढ़ाई करता है। I hope कि आपने इसको मार लिए होंगे। अब आपको पता होगा कि ये किसका सिद्धांत भी है। तो ये सिद्धांत गाइज है वाइगोत्स्की का, ठीक है, जिसमें उसने दिया है परंपरागत, उत्तर परंपरागत, परंपरागत, पूर्व परंपरागत, उत्तर परंपरागत, पूर्व परंपरागत, उत्तर परंपरागत, पूर्व, ठीक है। ये तीन ठो हैं और तीन इसके स्तर हैं और छह ठे इसके अवस्थाएँ इसमें दिया है, ठीक है। अब देखेंगे नेक्स्ट है अधिगम का प्रयत्न और भूल विधि के सिद्धांत का प्रयोग निम्न में से किसने सबसे पहले किया था? किस पे? भूल पर। तो आप आई होप कि आपने टिक अपना लगा लिए होंगे, ठीक है। तो हम बता देते हैं चौथा थार्नडाइक ने किया था अधिगम पे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सी अच्छे प्रश्न की विशेषता नहीं है। तो गाइज आई होप कि आपने सेलेक्ट कर लिए होंगे। प्रश्नों का अस्पष्ट होना, प्रश्नों की निश्चयता नहीं होना, प्रश्नों का जो है विशिष्ट होना, प्रश्नों का सदृश होना। आई होप कि आपने सेलेक्ट कर लिया होंगे। पंद्रहवें का आंसर हो हो जाएगा प्रश्नों का निश्चित नहीं होना, ठीक है। अब आ जाते हैं गाइज नेक्स्ट सोलहवें पर, ठीक है। सोलहवां हमारा बालकों में जो है अधिगम के विकास में निम्न में से सबसे महत्वपूर्ण क्या है? व्यस्त विद्यालय कार्यक्रम, अधिगम, पाठ्य पुस्तकें, अधिगम उत्प्रेरित वातावरण, उत्सुक माता पिता। तो आई होप कि आपने सेलेक्ट कर लिए होंगे। तो इसका ऑप्शन नंबर तीसरा सही होगा, अधिगम उत्प्रेरित वातावरण, ठीक है। तो आपका ऑप्शन सही हो जाएगा तीसरा। नेक्स्ट देखते हैं नैतिक मूल्यों के प्रति अध्यापक का क्या दृष्टिकोण होना चाहिए। तो नैतिक मूल्यों के प्रति अध्यापक का दृष्टिकोण होता है कि शिक्षक का दायित्व है कि वह स्वयं के नैतिक हो व छात्रों को भी नैतिक बनाए। तो ये ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, पेडागोजी से मिला करके पूरा है, प्रैक्टिस सेट है, इसमें सब है। यहाँ पे देखेंगे गाइस कि कक्षा कक्ष में प्रयोग की जाने वाली छात्र केंद्रित शिक्षण विधियों में प्रायः शिक्षक की भूमिका रहती है किसे समस्या उत्पन्न करने की परिस्थितियों का निर्माण करना, छात्रों के लिए संभावित सामग्री का एवं संसाधनों को जुटाना, छात्रों की उपकल्पना निर्माण में मदद करना। उपयुक्त में से कौन सा सही होगा? तो आई होप आपने सेलेक्ट कर लिए होंगे, यहाँ पर भी ऑप्शन सारे सही होंगे। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, तिरस्कृत बालक की समस्या का प्रमुख कारण क्या है? ये भी हमारे सिलेबस में है, आप पक्का पूछेंगे। परिवार का निम्न आर्थिक स्तर, बालक में झूठ बोलने की आदत, बालक के द्वारा कानून की अवहेलना, माता-पिता की जो है आपसी लड़ाई। तो आ, आपने सेलेक्ट कर लिया होगा, लास्ट ऑप्शन सही है। माता-पिता की आपसी लड़ाई से बच्चा तिरस्कृत बालक की समस्या का मुख्य कारण यही होता है। ठीक है, विशिष्ट बालकों के लिए पूर्व पृथक्करण शिक्षा व्यवस्था के लिए जो है प्रमुख उपयुक्त है। तो आई होप कि आपने मार लिए होंगे इसका आंसर, बहुत ही सरल है। तो इसका भी है आवासीय विद्यालय योजना। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, किसी बालक की मानसिक विकास का परिणाम होता है बालक की आदत करने की जो है योग्यता में। एक सेकेंड गाइस, यहाँ पे हो जाएँगे। ठीक है, किसी बालक में मानसिक विकास का परिणाम होता है, इसका ऑप्शन हमारा नंबर सही हो जाएगा तीसरा, बालक के द्वारा अनुभवों द्वारा लाभ प्राप्ति की योग्यता। नेक्स्ट देखेंगे, बहुत ही मोस्ट क्वेश्चन बन रहा है कि मंद बुद्धि बालक की बुद्धि लब्धि होती है गाइस, कितना होती है? आपने आई होप बिना बताए आपने मार लिए होंगे, तो चौथा होता है, ऑप्शन नंबर सत्तर से कम होती है। चलते हैं, लगभग कर लिए हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक भी कर दीजिए। देखिए, आपकी कक्षा में पिछड़े हुए छात्रों के प्रति आपका दृष्टिकोण क्या है, उनके पिछड़ेपन के कारण को ढूंढेंगे और हमने सभी का ठेका नहीं लिया है और यह सोचकर उन पर ध्यान नहीं देंगे और अन्य छात्रों के समान ही उन्हें समझाएंगे, उन्हें अन्य छात्रों से अलग समझाएंगे। तो आई होप कि आपने सेलेक्ट कर लिया होगा। आपके तेईसवां का आंसर नंबर पहला करेक्ट होगा कि उन्हें जो क्या करेंगे, पिछड़ेपन के कारण उनके ढूंढेंगे कि उनके अंदर क्या कमियां हैं। कुपोषण नेक्स्ट देखेंगे, हमारा चौबीस प्रश्न है कि कुपोषण से ग्रसित बालक में निम्नलिखित में से कौन से परिवर्तन होने लगा। ठीक है, उनके मन में हीन भावना उत्पन्न जन्म लेने लगी और वह अन्य बालकों की जो है से अलग रहने लगे, उसे नींद कम आती है। उपयुक्त में से सभी में परिवर्तन हो जाता है। ठीक है, तो आई होप चौबीस का आपने सेलेक्ट कर लिया होगा। तो चौबीस का आंसर यही है, सबसे लास्ट, सभी में परिवर्तन हो जाते हैं। ठीक है, उसके अब नेक्स्ट देखते हैं हमारा पच्चीसवां का क्वेश्चन का, पढ़ने की अक्षमता निम्न में से किससे संबंधित है? तो ये हो जाएगा अफेजिया, डिस्लेक्सिया और डिफ डिस्फ्रैक्सिया, अफ्रैक्सिया। तो I hope कि आपने पहली बार यदि मेरे चैनल पे हैं, विजिट कर रहे हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स हम कल बता देंगे कि इस तरह से आप जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप मेरी सारी वीडियो को पा जाएंगे, क्योंकि मैं इस पर भी एक वीडियो बना चुकी हूँ, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ पे इसका हमारा पच्चीस का आंसर सही हो जाएगा दूसरा, ठीक है, बहुत ही मोस्ट है ये डिसलेक्सिया। और लिखने संबंधी अक्षमता डिसलेक्सिया होती है, डिसलेक्सिया होती है। और गणित संबंधी होती है समस्या डिस्कैलकुलिया होती है गाइस। नेक्स्ट चलते हैं छब्बीस का, निम्न में से एक प्रतिभाशाली बालक की विशेषता क्या है? तो यहाँ पे I hope आपने बिना बताए ऑप्शन दिए ही टिक लगा देंगे, सामने आपके हैं यहाँ पर, ठीक है। तो I hope कि चौथा आपका आंसर मार लिए होंगे आपने, सामान्य अध्ययन में रुचि, प्रतिभाशाली बालक जो होते हैं। शिक्षा में सुधार के लिए एक शिक्षक को सुधा हेतु सुधा सुधार हेतु निम्न में से क्या उपाय करनी चाहिए? मुक्त अनुशासन के नियम का पालन करना चाहिए, शैक्षिक उपकरणों का प्रयोग करना चाहिए, पाठ्यक्रमों को रुचिपूर्ण ढंग से पढ़ना चाहिए, उपयुक्त में से सभी। तो I hope आपने मार लिए होंगे इसमें से सभी, ठीक है, आपका ऑप्शन यही सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं, है कि निम्नलिखित में से किस माध्यम द्वारा बालक अच्छे आदर्श सीख सकता है? तो I hope कि आपने इसको भी सेलेक्ट कर लिए होंगे, काफ़ी लंबी वीडियो बन गई। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर अनुकरण हो जाएगा, क्या हो जाएगा? अनुकरण हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट देखेंगे, संवेग व्यक्ति की उत्तेजित व तीव्र अवस्था है, निम्न में से कथन किसका है? तो इसको I hope आपने भी सेलेक्ट कर लिए होंगे। वुडवर्थ का है, डेनिल का है, मिड का है, हेज का है। तो बहुत ही इजी है, आपने इसको भी सेलेक्ट कर लिए होंगे, वुडवर्थ का है। और आधुनिक बुद्धि परीक्षणों में सर्वाधिक मापन किया जाता है, किसका किया जाता है? तो I hope व्यक्ति द्वारा प्राप्त शिक्षक अनुभव द्वारा, सॉरी शैक्षिक अनुभव द्वारा। गाइज एक बार रिक्वेस्ट और करना चाहेंगे कि यदि आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को आप प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए। और मैं इसके बाद एक हिंदी का भी प्रैक्टिस सेट लेकर के आने वाली हूँ और पर्यावरण का, ठीक है।